परम सत्कार योग प्यारे साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. साध संगत जी, सतगुरु निरंकार दातार का हम हर पल शुक्राना करते हैं और इस बात को भी हम हमेशा याद रखें कि ब्रह्म ज्ञान लेने से पहले हमारी क्या औकात थी और ब्रह्म ज्ञान रूपी सौगात देने के बाद हमें सतगुरु ने क्या से क्या बना दिया है। ब्रह्म ज्ञान लेने से पहले की बात भी हम याद रखें कि किस तरह हम थे और क्या हमें सतगुरु ने बनाया है। तेरी रहमतों में अपनी औकात को ना भूलें, दिन के उजाले पाकर हम रात को ना भूलें। इसी पर आधारित दासी आप जी के चरणों में ये विचार शेयर करने जा रही है। आप जी परवान करें, अगर कोई गलती हो जाए तो क्षमा करें। साध संगत जी कहते हैं, एक वन में एक ऋषि रहते थे। उनके डेरे पर बहुत दिनों से एक चूहा भी रहता आ रहा था। वह चूहा ऋषि से बहुत प्यार करता था। जब वह तपस्या में मगन होते तो वह बड़े आनंद से उनके पास बैठा भजन सुनता रहता। यहाँ तक कि वह अपने आप को ईश्वर के, अपने आप ही ईश्वर की पूजा भी करने लगा था। लेकिन कुत्ते, बिल्ली और चील, कौवे आदि से वह हमेशा डरा डरा और सहमा सहमा रहता था। एक बार ऋषि के मन में उस चूहे के लिए बहुत दया आ गई, तरस आ गया। ऋषि सोचने लगे कि यह बेचारा चूहा हर समय डरा डरा रहता है, क्यों ना इसे शेर बना दिया जाए ताकि इस बेचारे का डर खत्म हो जाए और यह बेझिझक होकर, निर्भय होकर हर स्थान पर घूम सके। ऋषि सिद्ध थे और बहुत बड़ी दैवीय शक्ति के स्वामी थे। उन्होंने अपनी शक्ति के बल पर उस चूहे को शेर बना दिया और सोचने लगे कि अब यह चूहा किसी भी जानवर से नहीं डरेगा और निर्भय होकर पूरे जंगल में घूम सकेगा। लेकिन चूहे से शेर बनते ही चूहे की सारी सोच बदल गई। यह सारे वन में निर्भय होकर घूमता, उसे किसी प्रकार का कोई डर नहीं था। उससे अब सारे जानवर डरने लगे और उसे प्रणाम करने लगे, उसकी जय जयकार होने लगी। किंतु ऋषि यह बात जानते थे कि यह मात्र एक चूहा है, वास्तव में शेर नहीं है। इसलिए ऋषि उसे चूहा समझकर ही उससे व्यवहार करते थे। यह बात चूहे को अच्छी नहीं लगी।
कि कोई भी उसे चूहा समझकर ही व्यापार व्यवहार करे। वह सोचने लगा कि ऐसे में तो दूसरे जानवरों पर भी बुरा असर पड़ेगा। वे उसका जितना मान करते हैं उससे अधिक नफरत और अनादर करना शुरू कर देंगे। इसलिए चूहे ने सोचा कि क्यों ना मैं इस ऋषि को ही मार डालूं, फिर ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी। यही सोचकर वह ऋषि को मारने के लिए चल पड़ा। ऋषि ने जैसे ही गुस्से से भरे शेर को अपनी ओर आते देखा, ऋषि उसके मन की बात को समझ गए। उनको शेर पर बड़ा गुस्सा आ गया। इसलिए शेर का घमंड तोड़ने के लिए ऋषि ने अपनी दैवीय शक्ति से उसे एक बार फिर चूहा बना दिया। हाँ संगत जी, इस story से हमें ये सीखने को मिला है, ये लेसन मिला है, ये शिक्षा मिली है कि संतों महापुरुषों हमें कभी भी अपने भला चाहने वाले का बुरा नहीं करना चाहिए, चाहे हम कितने ही बलशाली क्यों ना हो जाएं। हमें उन लोगों को हमेशा याद रखना चाहिए जिन्होंने हमारे पूरे समय में हमारा साथ दिया होता है। इसके अलावा हमें अपने बीते समय को भी नहीं भूलना चाहिए। शेर बना चूहा यदि अपनी असलियत याद रखता तो उसे फिर से चूहा नहीं बनना पड़ता। इसलिए हमें ब्रह्म ज्ञान लेने के बाद ये बात जरूर याद रखनी चाहिए कि ब्रह्म ज्ञान लेने से पहले हम कोड़ियों के भाव रुलते फिरते थे, कोई हमारी बात भी नहीं पूछता था, कोई हमारी तरफ देखता भी नहीं था। ये ब्रह्म ज्ञान रूपी सौगात सतगुरु की कृपा से हमारी झोली में आई है। इसलिए हम ये ब्रह्म ज्ञान रूपी सौगात लेकर अभिमान में ना आ जाएं कि हमें ये ब्रह्म ज्ञान रूपी सौगात मिल गई है, हम अपने ब्रह्म ज्ञान लेने से पहले की जिंदगी को ही भूल जाएं। नहीं, हमने हर समय गुरु की सौगात और अपनी औकात को याद रखना है और सतगुरु के चरणों से यही आशीर्वाद मांगना है कि हे दातार सच्चे पातशाह, जिस तरह आप जी हमें गुरमत, मर्यादा, अनुशासन ये सब समझा रहे हैं, आप हमें समझा रहे हैं कि हमने संतों महापुरुषों का आदर करते चले जाना है और अपनी औकात को याद रखना है, तो हमने इस बात को हमेशा याद रखना है कि सच्चे पातशाह ये जो ब्रह्म ज्ञान मिला है मेरी कोई औकात नहीं थी, ये आप जी की कृपा से मिला है, आप जी ने हम पर दया की है, तरस किया है, तो हमें ये ब्रह्म ज्ञान मिला है। आप जी हमें हमेशा अपने चरणों से जोड़े रखना, और हमें अभिमान से बचाए रखना। हे सतगुरु निरंकार दातार, कभी भी हमारे मन में किसी प्रकार का भी कोई अभिमान ना आए। अगर हम अभिमान करें तो अपने सतगुरु निरंकार दातार पर करें कि हमें ऐसा पूर्ण सतगुरु मिला है जिसने हमें इस परमपिता परमात्मा के दर्शन कराए हैं। गुरु की मति में रहना, गुरमत और गुरु की मर्यादा में रहना आनंद और उन्नति का आधार है। मर्यादाओं को छोड़ दें तो अवनति ही अवनति है। जिस तरह जिस तरह रेस कंपटीशन में दौड़ने वालों से अपेक्षा की जाती है कि वे अपनी लेन में रहकर दौड़ें, यहाँ तक कि लेन से बाहर जाने वाला प्रतियोगी भले ही रेस में सबसे आगे हो, लेकिन खेल की मर्यादा का पालन न कर पाने के कारण वह प्राइज का हकदार नहीं रह जाता। जीवन की रेस में भी असली विजेता तो वे हैं जो गुरमत में रहकर मर्यादाओं का पालन कर रहे होते हैं। मर्यादा इंसान से इंसान से सहनशीलता और उदारता की अपेक्षा रखती है कि हमने अपने उदार दिल रखनी है, विशाल दिल रखनी है, हमने सहनशील बनना है। सतगुरु ने हमारे हृदय में गुरमत का पौधा सींचा है, खाद पानी प्रकाश देकर उसे प्रफुल्लित किया है। यह पौधा पेड़ बनकर फल फूल देने वाला बनना ही चाहिए। प्रैक्टिस इंसान को मजबूत बनाती है, इसलिए जीवन में सक्सेस होने के लिए प्रैक्टिस की प्रेरणा दी जाती है। Satguru mata Savinder Hardev ji maharaj भी कहते थे कि यह ठीक है कि प्रैक्टिस से मजबूती आती है, परिपक्वता आती है और प्रैक्टिस करते रहना चाहिए, लेकिन प्रैक्टिस पॉजिटिव हो, नेगेटिव नहीं। कहीं ऐसा ना हो कि हम नेगेटिविटी का ही प्रैक्टिस करते करते उसको ही अपने जीवन का अंग बना बैठे। हमें अपने ऊपर ध्यान फोकस करना होता है, लेकिन हम लग जाते हैं दूसरों की कमियां निकालने में। हमारे प्रयासों से लोग ठीक हो जाएं, यहाँ तक तो ठीक है, लेकिन इस प्रोसीजर में हमारा अपने आप का ही विकास रुक जाए, यह ठीक नहीं कहा जा सकता। आध्यात्मिकता में तो इस चेतना की आवश्यकता और भी बढ़ जाती है। सतगुरु का सिखाने का तरीका संसार से अलग और अधिक प्रभावशाली होता है। सन 2003 में सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज फ्लोरिडा अमेरिका की कल्याण यात्रा पर थे।
एक बहन बाबा जी के लिए शाम की चाय बनाकर बोली, बाबा जी मीठा डाल दूं? बाबा जी ने कहा, एक चम्मच। चाय खत्म हो गई तो बहन ने पूछा, बाबा जी चाय और पी लो। बाबा जी ने कहा, अच्छा। फिर बहन ने पूछा, बाबा जी शक्कर? बाबा जी ने कहा, नहीं, बिस्कुट ले लूंगा। चाय खत्म करके बाबा जी संगत के लिए चले गए। अमेरिका में शक्कर नमक की तरह बारीक होती है। उस बहन ने गलती से शक्कर की जगह नमक डाल दिया था। एक कप चाय में एक चम्मच शक्कर तो हो सकती है, लेकिन एक चम्मच नमक डालने के बाद उसका क्या स्वाद बना होगा और बाबा जी ने उसे कैसे पिया होगा, यह सुनकर हैरानी होने लगती है। उस बहन ने बाद में बाबा जी से माफ़ी मांगते हुए कहा, बाबा जी बख्श लो, मुझे सेवा करनी नहीं आती। बाबा जी ने फिर भी यही कहा कि नहीं, मैं देखता हूँ आप बहुत सेवा करती हो। बाबा हरदेव सिंह जी महाराज को सारी दुनिया यूं ही प्यार नहीं करते। उनका समझाने का तरीका जमाने से जुदा और जीवन भर याद रहने वाला था। ऐसा कि एक को समझाएं और हजारों को समझ आ जाए। दूसरी ओर हमारे अंदर गुरमत की क्या सिचुएशन है, क्या स्थिति है, हमारी सहनशीलता, विनम्रता और विशालता किस अवस्था में है, इसका निरीक्षण और मूल्यांकन हमें ही करना होगा। हालांकि हमारी बातों से यही लगता है कि हमें इंसानियत से बहुत प्यार है, लेकिन हमें अपने अतिरिक्त सभी इंसान बुराइयों से भरे नजर आते हैं। स्थिति ऐसी है कि हमें इंसान अच्छे ही नहीं लगते। हम गलतियां बख्शना तो ब-, हम गलतियां बख्शना तो दूर, बख्शाना तो दूर, गलतियों को उछालने में ही लगे होते हैं। गलतियां करना मानव का स्वभाव है और गलतियों से सीखना और आगे बढ़ जाना ही मानव का वास्तविक लक्ष्य है। महात्मा कहते हैं, गोता मारा सिंधु में मोती लाए बैठ, तो क्या हम मोती ला पाए या किनारे पर बैठे लोगों को गोताखोरी की कहानियां ही सुनाते रहे। सच्चाई तो यह है, जिनके मन में प्रेम अनुराग नहीं है और जो नेगेटिव भावों में उलझ कर रह गए हैं, उनका ज्ञान पाना ना पाना एक जैसा ही रह गया समझना चाहिए। सतगुरु के बताए अनुसार अगर ज्ञान के रास्ते पर आगे कदम बढ़ाया ही नहीं गया तो केवल गीले शिकवे करते रहने से कुछ भी प्राप्त नहीं हो सकता है। सतगुरु की कृपा का पात्र बनने के लिए हमें इनके ज्ञान उपदेश पर चलना होगा। हम अपने जीवन की दिशा तय करना छोड़ें। लोग हमें धर्मी सत्संगी समझें, हमें उदार और भला आदमी समझें। इसकी चाह में बाहरी तौर पर तो हम वैसा ही बन जाते हैं, परंतु अंदर विपरीत भावों का अंबार भरा नजर आता है। आवश्यकता इसे ठीक करने की है। हम सबके भले की कामना करें, सबके मंगल के साथ हमारा मंगल, हमारा कल्याण, हमारा उद्धार भी हो सके। जब हम दूसरों का भला मांगते हैं तो हमें अपना भला मांगने की जरूरत ही नहीं पड़ती है। सब में हम भी आ जाते हैं, हमारा भला अपने आप ही हो जाता है। इसलिए हमें सतगुरु समझाते हैं कि हम अगर सत्संगी हैं, हम धर्मी हैं, उदार दिल वाले हैं, तो फिर कोई हमारी तरफ देख रहा है या नहीं देख रहा, हमने इस तरफ ध्यान नहीं देना। हमने अपना कर्म करते चले जाना है, हमने अपने सही कर्म करते चले जाना है जो हमें सतगुरु ने समझाया है। हमने अपनी सोच जो है पॉजिटिव रखनी है, नेगेटिव नहीं रखनी। जब अच्छी सोच होगी तो हमारे मन में अच्छे ही विचार आएंगे, सबका भला करने की कामना ही आएगी, सत्संग करने का भाव ही आएगा, दूसरों को सुख पहुंचाने का भाव ही आएगा, दूसरों का भला मांगने का भाव ही आएगा। सबके लिए हम मंगल मंगल ही सतगुरु से मांगेंगे। हे हे सच्चे पातशाह, सब जगह मंगल मंगल हो। हे दातार सच्चे पातशाह, सारा संसार सुखी हो। तब में माता च पिता, तब में बंधु सखा, तब में विद्या द्रविणम, तब में सर्वम मम देव देव। हे मेरे सच्चे पातशाह, तुम ही हमारे माता हो, पिता हो, भाई हो, बंधु हो, तुम ही सब कुछ हो मेरे मालिक दीन दयाल। इसी तरह हमें अपने चरणों से लगाए रखना और जो जो भी हमें आप सिखा रहे हो इन पर हम कर्म रूप में ढालते हुए, अमल करते हुए अपना जीवन गुजारें और सबके भले की कामना करें, सबका भला मांगें कि मेरे दातार सच्चे पातशाह, सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्ति मा कश्चिन्नम दुख भागवे। ये दातार सच्चे पातशाह, सभी का भला हो, सभी सुखी हो, किसी को भी किसी प्रकार का कोई दुख कष्ट ना हो। ऐसी हम सबके लिए भावना रखें और ऐसी सबके लिए हम मनोकामना करें। ये मेरे दातार सच्चे पातशाह, इसी तरह सारा संसार खुशहाल रहे। वसुधैव कुटुंबकम की भावना हमारे मन में हो कि सारे परिवार जो है, ये संसार जो है हमारा परिवार है, सबका भला करो भगवान, सबका सब विधि हो कल्याण। साध संगत जी प्रेम से कहना Dhan nirankar ji.